इस वीडियो हम बात करने वाले हैं कि आप whatsapp notification problem को कैसे सॉल्व कर सकते हैं। यदि व्हाट्सएप में आपको कोई भी मैसेज करता है और आपको उस मैसेज का नोटिफिकेशन यहाँ पर ऊपर नहीं दिखाई देता है तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए मैं आपको बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस बताने वाला हूँ। तो वीडियो को बिना स्किप करे कंप्लीट लास्ट तक देखिएगा और यदि आप चैनल पर पहली बार आएँ तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के आइकॉन को दबा लीजिए। अभी जैसा कि मैं अपने दूसरे वाले फ़ोन के व्हाट्सअप से यहाँ पर अपने फ़ोन में मैसेज करता हूँ, कुछ भी यहाँ पर मैसेज रैंडमली कर लेता हूँ, उसके बाद यहाँ पर इसे सेंड कर देता हूँ। तो यहाँ पर अभी मेरे इस वाले फ़ोन पे यहाँ पर मुझे उस मैसेज का कोई भी नोटिफिकेशन नहीं दिखाई दे रहा है। अभी जैसे कि यहाँ पर मैं अपने व्हाट्सअप को ओपन करता हूँ तो यहाँ पर जो हमारा मैसेज है ऊपर तो दिखाई दे रहा है, लेकिन यहाँ पर नोटिफिकेशन पे वो मैसेज नहीं दिखाई देता है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर से जाएंगे ऊपर जो थ्री डॉट दिखाई दे रहा है हम इस पर क्लिक करेंगे। Then इसके बाद यहाँ पर नीचे सेटिंग्स का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको सेटिंग्स में चले जाना है। सेटिंग्स में आने के बाद यहाँ पर आपको थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करके आना है। नीचे आपको यहाँ पर नोटिफिकेशन का एक ऑप्शन दिखाई देता है, आपको यहाँ पर नोटिफिकेशन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन के अंदर कई सारी आपको सेटिंग दिखाई दे जाएंगी। यहाँ पर क्या होता है कि कभी कभार ऑटोमेटिक जो whatsapp notification की सेटिंग है वो चेंज हो जाती है, जिसकी वजह से आपको ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। तो हो सकता है कि यहाँ पर आपके फ़ोन की भी सेटिंग चेंज हो गई हो। तो यहाँ पर क्या करना है, ऊपर जो थ्री डॉट दिखाई दे रहे हैं इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर रीसेट नोटिफिकेशन सेटिंग का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर अपने नोटिफिकेशन सेटिंग को रीसेट कर देना है। इतना करने के बाद जो भी आपके नोटिफिकेशन सेटिंग की प्रॉब्लम होगी वो ठीक हो जाएगी। यदि अभी भी आपके नोटिफिकेशन की प्रॉब्लम ठीक नहीं होती है तो आपको क्या करना है, यहाँ पर जाना है अपने फ़ोन की सेटिंग में। सेटिंग में आने के बाद यहाँ पर आपको थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करके आना है। नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा ऐप्स का। हो सकता है कि आपके फ़ोन में एप्लीकेशन नाम से भी ऑप्शन मिल जाए, तो आपको इस ऑप्शन पे चले जाना है। Then इसके बाद यहाँ पर आपको मैनेज ऐप्स का एक ऑप्शन मिलेगा, आपको मैनेज ऐप्स के ऑप्शन पे चले जाना है। मैनेज ऐप्स के ऑप्शन पे आने के बाद यहाँ पर आपको सारे आपके फ़ोन के एप्लीकेशन दिखाई देंगे। यहाँ पर आपको ढूंढ लेना है व्हाट्सअप को। नीचे आएंगे तो आपको व्हाट्सअप मिल जाएगा और व्हाट्सअप नहीं मिलता है तो ऊपर आपको सर्च बार का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पर टाइप करेंगे व्हाट्सअप तो आपको यहाँ पर व्हाट्सअप मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पर व्हाट्सअप पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर जो भी व्हाट्सअप के इंटरनल सेटिंग रहेंगे वो खुल के आ जाएंगे। आपको यहाँ पर थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करके आना है। नीचे आएंगे तो यहाँ पर देखेंगे नोटिफिकेशन नाम से आपको एक ऑप्शन मिलेगा, आपको नोटिफिकेशन के ऑप्शन पे चले जाना है। इस पर आने के बाद यहाँ पर भी आपको कई सारे ऑप्शन दिखाई देंगे। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको ध्यान से समझना है। जो पहला ऑप्शन मिलेगा शो नोटिफिकेशन का, हो सकता है कि आपके फ़ोन में ये ऑप्शन बंद हो तो आपको इसे यहाँ से ऑन कर देना है और यदि ऑन भी होगा तो उसे एक बार बंद करके फिर से चालू कर लेना है। इतना करने के बाद जो भी आपके व्हाट्सअप मैसेज नोटिफिकेशन की प्रॉब्लम होगी वो सॉल्व हो जाएगी। यदि आपको और भी कोई प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे नीचे comment करके बता सकते हैं।